Hi everyone, welcome back to my kitchen. आज मेरा किचन में बनाऊंगी सुपर Soft Cotton Dosa, जो खाने में बहुत ही सॉफ्ट होती है और इसमें ना मैं कोई डोसा वाला दाल और चावल कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे। कितना Healthy है डायबिटिक पेशेंट के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करें। इसको बनाने के लिए मैंने साबूदाना लिया वन कप। साबूदाना को अच्छा से धो के इसको ओवरनाइट सोक करके रखना है, और नहीं तो थ्री टू फोर आवर्स भी आप सोक करके रख सकते हैं पानी में। तो इसको ऐसा सॉफ्ट हो जाने के बाद हम लोग इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो इसको एक्स्ट्रा जो पानी था उसको निकाल दिया, स्क्वीज़ कर लिया मैंने और इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल रही हूँ। और उसको सेम क्वांटिटी में मैंने सूजी भी डाल रही हूँ। सूजी आप कौन सा भी ले सकते हैं, मोटा छोटा कोई भी ले सकते हैं। और टू कप्स ऑफ पानी इसमें डाल के हम लोग इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो आफ्टर ग्राइंड देखिए कितना स्मूथ बैटर बन के रेडी हो गई। तो आप देखिए इसको हम लोग एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको दो तीन दिन में फ्रीज़ में रख के भी एंजॉय कर सकते हैं और इंस्टेंट भी बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो अब जितना क्वांटिटी आप बनाइए उसी क्वांटिटी में ही आप लोग सॉल्ट डाल दीजिए। तो सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट मैंने डाला। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मैंने इसमें ना थोड़ा सा कोकोनट मिल्क भी ऐड करूँगी, लेकिन उसको ऐड करने के बाद ना बहुत गुठलियाँ बन जाते हैं, तो आपको जैसे मिक्स करना मुश्किल हो जाए तो आप दोबारा मिक्सर ग्राइंडर में पीस ले सकते हैं, एक सेकंड के लिए चला सकते हैं। तो इसको क्या है ना, जो गुठलियाँ बनने का कोई चांसेस नहीं है। जो बिगिनर्स है ना उनके लिए बहुत ही ईजी होंगे। तो मैंने एक सेकंड चला लिया, उसका बाद जितना बनाएंगे उसका ही एक सेपरेट बोल में ट्रांसफ़र कर लिया और उसमें थोड़ा सा इनो फुल फ्रूट सॉल्ट मैंने ऐड कर रही हूँ। तो इनो फ्रूट सॉल्ट ना बहुत जल्दी एक्टिवेट हो जाते हैं ना, तो इसलिए आप जितना क्वांटिटी बनाएंगे उसी हिसाब से मिक्स कीजिए। ज़्यादा क्वांटिटी में मिक्स मत कीजिए, तब तो आप जितना बनाते टाइम लगेगा ना उसका अंदर उसको ये एक्शन ख़त्म हो जाते हैं। तो इसीलिए मैंने अच्छा से मिक्स कर लिया। तो आप चाहे तो ओवरनाइट उसको फर्मेंटेशन के लिए भी रख सकते हैं और थोड़ा सा बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें ना मैं थोड़ा सा ऑयल बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगी, विदाउट ऑयल हमारा नाश्ता बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। तो आप देखिए मैंने नॉन स्टिक पैन लिया और इसमें कितना अच्छा जालीदार डोसा बन के रेडी हो गई ना, बहुत ही सॉफ्ट है। आपको ये ठंडा होने तक भी ऐसा ही सॉफ्ट रहेंगे, इसको कोई आ, कोई हार्ड होने का चांसेस नहीं है। आप बना के टिफ़िन में भी कैरी कर सकते हैं। तो मैंने फिर रिपीट करके दिखा रही हूँ, इसमें भी मैं बिल्कुल ऑयल यूज़ नहीं किया। विदाउट ऑयल घी बटर छोड़ के भी आप एंजॉय कर सकते हैं। अब देखिए कितना जालीदार अच्छा से धीरे धीरे बन रहे हैं ना। और इसको ना बनाने का टाइम में थोड़ा सा मीडियम फ्लेम में ही आप लोग बनाइए, ज़्यादा हाई फ्लेम में मत कीजिए। मैंने इसको फ्लिप करके दूसरा साइड भी आप लोगों को दिखाऊंगी, जैसे दूसरा साइड में कैसे कितना यमी लगते हैं देखने में। देखिए कितना अच्छा लग रही है ना देखने में। तो हाई फ्लेम में आप बनाएंगे तो इसको जलने का चांसेस रहते हैं। तो इस हिसाब से आप लोग देख लीजिए, मीडियम टू लो फ्लेम में ही इसको पकाइए और नॉन स्टिक पैन ज़रूर होना चाहिए। तो आप देखिए कितना जालीदार डोसा हम लोग को रेडी होके जल्दी रेडी हो गई ना। तो आप लोग इसको ब्रेकफास्ट में एंजॉय कर सकते हैं, लंच डिनर में भी एंजॉय कर सकते हैं। आप देखिए मैंने और एक दिखा रही हूँ कितना जल्दी जल्दी बनते हैं और बैटर भी ऐसा स्मूथ होना चाहिए, नहीं है तो आप मिक्स जार में, ग्राइंडर जार में और थोड़ा ये कर लीजिए जैसे कोई गुठलियाँ ना रह जाए। और कोकोनट पाउडर, मिल्क पाउडर आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, तो उसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा रहते हैं, नहीं तो आप उस जगह दही भी डाल सकते हैं। और मैंने इसको थोड़ा सा ढक के पकाऊंगी। ढक के आप कवर करके पकाएंगे तो क्या है ना, इसको बहुत जल्दी ऊपर वाला पोर्शन हो जाते हैं, तो इसको क्या है ना फ्लिप करने का कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए कितना जालीदार डोसा रेडी हो गई ना, इतना सॉफ्ट है ना, देख के ही पता चल रहा है। तो मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो please like share and comments कीजिए। तो आप इसको रेडी करके आप कोई भी पेशेंट हो, डायबिटिक पेशेंट हो और नॉर्मल जो भी ज़्यादा स्पाइसी कुछ खाने का मन नहीं करे तो ये ज़रूर खा सकते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम है, क्योंकि मैंने साबूदाना यूज़ किया और सूजी यूज़ किया, तो सूजी में बहुत सारे फाइबर भी रहते हैं। चावल बिल्कुल यूज़ नहीं किया। आप देखिए कितना जल्दी इतना healthy soft spongy dosa ready हो गई ना। एंजॉय कीजिए। Thank you for watching. फिर मिलेंगे। Bye bye.